Assalamu alaikum desu amebar Iman big Flexible solar panels या foldable solar panels अगर आप अपने घर की छट के ओपर को solar panel लगवाना चाहते हैं या अपनी गाड़ी के लिए अपनी motorcycle के लिए तो यह वीडियो आपके लिए इस वीडियो के अंदर ऐसे flexible solar panels के बारे बिटाया जाएगा जो आपको different नज़र आ रहे हैंगी और आप अपनी गाड़ी के उपर को solar panel लगवाना चाहते हैं जैसी यह आपको नज़र आ रहा है या आप अपनी motorcycle के लिए solar panel लेना चाहते हैं अपने घर की छटों के अलावा अपने घर की खिड़कियों के अपना लगवाना चाहते हैं तो वो भी आपको नज़र आता है फिर आप आपको different options है solar panel की पहले ज़माने में यह होता था कि solar panel एक aluminium के frame के अंदर आते थे जिसके अंदर एक EVA sheet होती है जिसके उपर solar के cells लगे होते हैं जो आम तो रुपे आपको solar panel मिलते है N type K या P type K जो आपको 6-7 foot लंबा solar panel होता है 4 foot चोड़ा solar panel होता है जो कि आपको market में available है इस लग मैं जो इस वीडियो के अंदर बताने बाला हूँ वो है फूल जैसा solar panel अंबरेला जैसा solar panel च्छतरी जैसा solar panel या ऐसा flexible solar panel बिल्कुल कागस की तरह ये रोल हो जाता है या कलीन की तरह आप रोल करके इसको जहां मर्दी ले जाए चाहिए गाड़ी में रखें और अगर आप तो सैर करने जा रहे हैं मरी, अयूबिया या northern areas में तो अपने साथ इसे fold करके आप लेके जा सकते हैं और उधर आपने इसको खोलना है खोलने के बाद आप जो भी tent आपने लगाया है आप टेंट के तरह आपको बिजरी मिल जाएगी उससे आप अपने laptop चला सकते हैं अपने mobile चला सकते हैं लाइट चला सकते हैं अपने पंका चला रहा है या कोई चीज़ ऐसी चला रही है तो आप चला सकते हैं इस foldable solar panel से इनकी prices क्या चल रही है वो भी इस वीडियो में आपको बताया जाएगा और मैं आपके लिए ये वीडियो बनाता हूँ मैं आपसे मेंशा ये कहता हूँ कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो इसे like जुरू किया करें और दोस्तों के साथ जूर शेयर किया करें क्योंकि बहुत से लोग हैं जो knowledge अंसल करना चाते हैं बहुत ज़्यादा ये वीडियो देखे होंगे की च्छत के उपर लगा लिए गाड़ी को free of charge ला सकते हैं एक दहुंआ आपने खर्चा किया है गाड़ी की च्छत के उपर आपने solar sheets आपने लगा ली और ये flexible solar panel कहते हैं इसको आपने गाड़ी की च्छत पे लगा लिया या motorcycle का frame बना आएक motorcycle की च्छत पे लगा लिया तो उससे आप बिजली पैदा करते हैं और जो extra बिजली आपकी पैदा होती है उसको आप battery के अंदर store कर लेते हैं और ये भी होता है electric cars के अंदर electric motorcycle के अंदर के राद के time आप 4 चुदा battery से आप अपनी गाड़ी आप उससे चलाते है और दिन के time आप full time सिर्फ और सिर्फ solar के जो sheets हैं जो आपने अपनी गाड़ी के bonnet के उपर और गाड़ी की च्छत के पर लगाई होती हैं उससे आप गाड़ी चलाते हैं इसके अलाबा इसके और जो benefits हैं वो ये है कि अगर आपने tourism के लिए जाना है मरी यूबिया या northern area सो जाना है तो जो foldable solar panels होते हैं उनको आप साथ लेके जा सकते हैं उनको roll भी कर सकते हैं उनको press करके तैया लगा के रख सकते हैं कि छोटेते shopper में आप डाल रहे हैं किसी बैग में आप डाल रहे हैं तो उसको आप लेके जा सकते हैं आपको वीडियो अच्छा लगता है तो इसको like जरूर किया करें दोस्तों के साथ जरूर share किया करें और जो लोग नए है जो अभी तक जो लोग ने चैनल सब्स्राइब नी किया ताकि आपको solar related और business और investment के हवाले से हर तरह की वीडियोज मिल जाये करें क्योंकि मेरी degree बिजनस की है तो मैं आपको बिजनस के बारे में बता सकता हूँ और solar के बारे में मैं पिछले 4-5 साल से वीडियोज बना रहा हूँ solar के बारे में complete information मेरे चैनल के उपर मिल जाएगी कोई 300 से उपर वीडियोज मेरे सिर्फ solar के उपर है बाकि टोटल मेरे 700 से ज्यादा वीडियोज इसक्ट एक्टिव है जो आप देख सकते हैं 24,000 सब्स्राइबर है और 220 में ही मेरे 1,000 सब्स्राइबर हो गये थे और एक लाग सब्स्राइबर के बाद आपको पता है सिल्वर प्ले बटन आता है जो के मुझे आया था अगस्ट 2020 के अंदर करोना अभी भी खत्म हुआ था तो उन दरों की बात है अब आज़े जी solar panels ये किस किस चीज़ में यूज़ हो सकते हैं इसके क्या benefits हैं क्या क्या नुक्सानात है जो flexible solar panels है जब foldable solar panels है ये आम जो solar panels हैं उनसे ज़रा different है आपको पता होगा कि पिछले 6-7 मीनों से बलके एक साल होने वाल है मैं आपको solar panel prices in Pakistan जो 2024 है जो उसके बारे बताता हूँ फिर tier 1 categories के solar panel की prices भी मैं बताता हूँ आपको tier 1 solar panel prices in Pakistan वो भी मैं आपको बताता हूँ वो तक्रीम हाद 3-4 दिन या एक हफ़ते बार मैं आपको solar panel की updated जो prices है latest prices of solar panels वो मैं आपको बताता रहता हूँ तो वो भी है फिर साथ में आपको मैं solar के packages के बारे में बताता रहता हूँ कि अगर आपको एक AC है या दो AC है एक AC है पांच पंके हैं दस लाइटे हैं कुछ पानी की मोटर है तो उसका कुन सा package लगी गा तीन किलोवाट लगी गा चार किलोवाट लगी गा या फांच किलोवाट लगी गा इसे ऐखा आपको अब है दो AC है और वो भी union Đेज़ टर्क है तो उसके लिए आपको साथ किलोवाट का solar system लेना चाहिए या 10 kWh का लेना चाहिए जिसके उपर भी मेरे वीडियोस हैं वो आपको आई बटम में इदर लगर आ जाएंगे प्लस आपको मैंने industrial packages के बारे में बताया है जो 20 kWh से लेके 100 kWh तक होते हैं कुछ 500 kWh तक की भी होते हैं बड़ी बड़ी जो industries हैं उनके दर solar panels के solar packages लगते हैं और solar के जो different systems हैं वो आप हर जगा पे आज का लगाते हैं फैक्टीज में, offices में, घरों में और farm houses में और हता के आप के पास खेट हैं खेट के अंदर कोई फसल आपने होगाई हुई है कोई farming आप करते हैं कोई गंदो माब उगाते हैं कोई कपास उगाते हैं किसी भी किसम की आप फसल उगाते हैं तो उसके लिए जो टिवल लगाते हैं पंदरा होर्सपावर का लगाते हैं ये बीस होर्सपावर का लगाते हैं तो उसके लिए पंदरा किलो वार्ट का या 20 किलो वार्ट का सोलर सिस्टम अगर आप लगवाना चाते हैं तो वो भी आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आप कौन से शेर से वीडियों देख रहे हैं अगर आप ने अपने घर की छट के लिए 5 किलो वार्ट, 10 किलो वार्ट या 15 किलो वार्ट का सोलर सिस्टम लगवाना है एक हिसी के लिए या 5 हिसी के लिए या 2 हिसी चलाने के लिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में आपने अपने शेर का नाम लाज़ी बताना है और मैं आपको बता दूँगा कि सोलर पैनल प्राइसे इन पाकिस्तान आज के दिन में क्या चल रही है इसके लावा जो 5 किलो वार्ट का सोलर सिस्टम है वो आपके घर पे कितने का लगएगा अब आज़ें जी फ्लेक्सिबल सोलर पैनल की तरफ दुबारा इसमें ये फोल्डेबल सोलर पैनल भी वेलेबल है जो कि आपको जी शीटें मिलते हैं जो आपको नजर आ रहे ही बैक सेट यह आपको देखें इस स्वीट टीव स्क्रीम पे ये 100 वार्ट का सोलर पैनल भी बिलता है 200 वार्ट का भी बिलता है पाकिसान में 100 वाट का फोल्डेबल या फ्लैक्सिबल सोलर पैनल है जोकि ऐसे बेंट हो जाकता है बिल्कुल यह आपको द्रास.pk पे अलीबाबड.com पे अलीएक्स्प्रेस पे या पाकिसानी मार्केट में लाहूर में हाल रोड के उपर और कराची में सदर में आपको मिल जाए कि 100 वाट इस वर मिल रहा है 12,000 से 13,000 रुपे में यह तक्रीबिए 100 रुपे से भी ज्यादा पर वाट पड़ रहा है इस वक्त यह महंगे है 250 वाट का जो फोल्डेबल सोलर पैनल है वो इस वर मिल रहा है 32,000 रुपे का ठीक है 32,000 रुपीस का और 400 वाट का फोल्डेबल या फ्लेक्सिबल सोलर पैनल यह दो तरह के होते हैं इस फोल्डेबल होते हैं और इस फ्लेक्सिबल होते हैं जो फोल्डेबल है वो ऐसे प्रेस हो जाते हैं जैसे आप कपड़ों को प्रेस करके किसी बैग के दर डालते हैं लेकिन जो फ्लیکसिल सोल पहता है वो ऐससे फ्लेक्स हो जाते हैं ठीक है उनको भी आप different as रिधन रम ले जा सकते हैं अपने साथ carry कर सकते हैं सबसे बड़ा फाइदा ही है कि यह portable है यह एक जगा से दूसरी जगा आप एजिले लेकर जा सकते हैं अगर आप अपने घर से हफते के रिए दस सिंग के रिए घर से आउट और सिटी जाते है या आउट और कंट्री जाते है तो आप इस तरह से उनको fold करें और ले जाएं बाकी अगर आप ऐसे छोड़ी जाएंगे तो होसता है छट के उपर से कोई page खोले है और page खोले के आपके solar panel ले जाए और छोड़ी हो जाए यह भी नुक्सान हो सकता है लेकिन foldable में यह भी फाइदा है कि आंदी आती है तुफान आता है किसी किसम का problem आता है तो उसे fold करके आप नीची अपने घार की safe जगा पर रख लगते है और easy to install है अगर आप tourism के लिए किसी जगा पर जाते हैं किसी भी northern area पहाड़ी area में आफ्टे के लिए जाते हैं तो इसे easily install आप कर सकते हैं कागत की तरह जगते की तरह होता है आप इसे लेकर जा सकते है lightweight होता है बिल्कुल फूल की तरह बज़र होता है बहुत हलका होता है और prices इसवत comparatively जो N-type का solar panel है या P-type का solar panel है जिको N-type जिको P-type या Canadian solar का जिक टॉप को टेकनोलोजी है उससे यह double कीमत पर है लेकिन अगर आपने अपने घर की छट के लिए fix किसम का solar panel लगवाने है फिर तो आपको मैं यह recommend करूँगा कि लोजी के हाइमो 6 या लोजी के हाइमो 7 double class लगवाने या फिक जिको के N-type के solar panel लगवाने वो 570 वाट से लेके 750 वाट तक के different आपको solar panel मिल जाते है आपको पते ही होगा कि मैं solar panel prices पाकिसान हर हफते तकरीबर अपडेट करता है तो market जैसे नीचे आती जा रही है फिले एक साल में 120 रुपे वाट से गिरते गिरते अब तकरीबर कोई 35-36 रुपे पर वाट आपके आगे और मजीद हो सकता है क्योंकि हजारों कंटेनल्स कराची पोर्ट में पहुंच चुके हैं मजीद हो सकता है कि इसके रेट गिरते गिरते 25 रुपे वाट या 20 रुपे वाट भी हो जाए चुके पूरी दुनिया में solar panel manufacture हो रहे हैं पहले सुप चाइना में हो रहे थे अब अमेरिका के अंदर योरप के अंदर हता के इंडिया के अंदर लाखों वाट solar panel हार महीने बन रहे हैं और लाखो solar panel मतलब और वो क्या कर रहे हैं अपने जितने द्रियार इंडिया के अंदर जितनी नहरे हैं उनकी च्छत भी solar की बनाते जा रहे हैं, फिर वो जितनी बिल्डिंग्स है, उस पर भी solar प्रान बनाते जा रहे हैं, फिर उनका जो राजस्तान का एक पुरा पूरे सुबह के अदर बड़े-बड़े solar parts ना रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर आपको पता बावलपूर के अंदर काजनल सोलर पार्क बना था हंडर्ड मेगावार्ट का लेकिन और बजीद भी एक्स्टेंड होगे और इधर कई ऐसे थर्मल पावर प्लांट्स हैं जो पहले बिजली पैदा करते थे इससे फर्नस सॉयल से अब वो करवर्ड हो रहे हैं सोलर के उपर यह निकि वो सोलर पार्क वहां वो सोलर पार्क बना रहे हैं और यह थे जी फ्लیکसिबल सोलर पैनल Buffalo की हकीकत और कई ऐसे विडियोज भी आमने देखे होंगे की डेथ होगी थी तो डाइनोसार्स की चर्पी है वो जमीन के लिदे चलेइगी और उसी से आज हम पेट्रोल डीजर once या जए टाइल जहाजों का वो बना रहे हैं तो जो डाइनोसार्स है वो लाखों डाइनोसार्स थे जो आज से लाखों साल पहले फोत हो जगए पर जितना लोहा आपको नज़र आता है बाकिस्तान में या पूरी दुनिया में रिशिया में यस रहा है नहीं लगए है रहा रहता है हर चीज रिसाइकल होती है और इवन इंसान जो उसके डेथ हो जाती है तो उसके मिटी के अंदर से जो डिफरेंट किसम के जो चीजे होती है कार्बन होता है और आइरन होता है ये सारा भी रिसाइकल होके द्रस्तों बे चला जाता है تو जैसे कुरान में आता न中共 इननल्लाहिमिनायरा ह로 हम अलाही के हैं और अलाही की तरफ लोड़के जाने वाले हैं और दुस्क्राए पर अग्युक्तु आपने कुरान व्जेब में फरमाया जो कुछ भी है सब अलाही करे है और एक और जिगापे लापाक ने फरमाया कि आस्मानों और जमीम की बादशाहत सिर्फ एक अल्ला की है इसलिए मैं आपको यह निकमेट करूंगा कि अगर आप मुस्लमान है तो अल्ला के साथ किसी भी इनसान को या किसी भी चीज़ को आप शरीक ना करें यह दुनिया का सबसे बड़ा गुना है और शिर्क से बड़ा कोई गुना नहीं है और अगेन कुरान मार्क में अल्ला पाक ने एक जिगापे यह फरमाया सूरा यूस्प में और कि अक्सर लोग अल्ला पे रिमान लाने के बाद भी शिर्क करते हैं और हम ये हमारे कंट्री के पाकिस्तान में और और बहुत ज़्यदा इस सो पहलता जा रहा है शिर्क और अल्ला को छोड़के अल्ला के बंदों को मुखलत के आपने डिक्षी होगे यूट्यूब के ओपर भी और डिफरेंट जिगाब के ओपर भी पीरों को बहुत ज़ीदा लोगो मारना शुरू हो गया हैं पीर ऐस से लोग असे लोग आपके कैसे मुशल के शाया हो सकते हैं इतनी सी बात इतनी छोटी सी बात लोगो मतलब समय नहीं आती वो अल्ला को छोड़ के अल्ला जो हमेशा से है और हमेशा रहेगा अफ़ल भी है आखर भी है और हयू भी है और कयूम भी है हयू का मतलब होता है हमेशा जिन्दा रहने वाला हमेशा जिन्दा सिर्फ अल्ला की जात है जो हमेशा जिन्दा रहती है बाकी जितनी भी चीज़ें है चाहे वो गाड़िया हो चाहे वो सोलर पैनल्स है हो चाहे वो हमारे ये घर हो चाहे वो बंगले हो चाहे वो सोना हो चाहे वो चांदी हो चाहे वो हम हो हर چیزیں मिٹ जाना है हर चीजें मिटी में मिल जाना है और सिर्फ अल्लापा की जात है जिसने रहना है आपने जब भी मांगना है अल्लाप से आप मांगे बचाए इसके कि आप लोगों के आगे हार्ड फेलाएं किसी पीरों के अस्ताने पर जाए चाहे वो जिन्दा पीर हो चाहे वो मरा वो पीर हो दोनों सूरतों में वो अल्ला के बरापर नहीं हो सकते उनसे आप किसी भी किसम की ऐसी हर्प नहीं मांग सकते कि जो सिर्फ आपको अल्ला से मांगे